Subscribe to my channel Suraj Prakash for more amazing content.
नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है मेरे इस चैनल पे। दोस्तों, सेल आ रही है Amazon और फ्लिपकार्ट के ऊपर, जस्ट कुछ ही दिनों की बात है और कई सारे ऐसे लोग होंगे जो कि laptop लेना चाहते हैं और उन लोगों को समझ नहीं आ रहा कि laptop कैसे लें। तो दोस्तों, गैजेट नाउ की तरफ से जो है एक बहुत अच्छा आर्टिकल लिखा गया है, लेकिन वो पूरा का पूरा इंग्लिश में है। मैं इस पूरे आर्टिकल को आपको जो है हिंदी में अनुवाद करके बताऊंगा और इसके साथ दोस्तों मैं अपने तरफ से कुछ और चीजें जोड़ूंगा जो कि मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं आप लोगों को जो है जानना जरूरी है। That means इस आर्टिकल का जो नॉलेज है उसको मैं अपने नॉलेज के साथ कंबाइन करके आप लोगों को बताने वाला हूं। तो चलिए आगे शुरू करते हैं। सबसे पहली बात आती है दोस्तों यहाँ पर, know what exactly will be the purpose of buying a new laptop. अब सबसे पहले आपको किस काम धाम के लिए वो laptop चाहिए वो आप डिसाइड करें दोस्तों, क्योंकि इसी से जो है ना बहुत सारी चीजें आगे चल के डिसाइड होती है। अगर आप एक Budget gaming laptop अगर आप एक बजट laptop चाहते हैं जो कि जस्ट वेब ब्राउजिंग कर दे, वर्क फाइल कर दे, तो उसका वो वाली लाइन अलग है। लेकिन आप एक गेमिंग laptop चाहते हैं तो दोस्तों वो वाली लाइन अलग है। अगर आपको अपना पर्पस पता होगा कि हाँ भाई मुझे अगर मान के चले गेमिंग के लिए लेना है, तो आप उस हिसाब से जो है अपना बजट तय करेंगे और उस हिसाब से जो है और अच्छे अच्छे फीचर्स ढूंढेंगे। जैसे कि गेमिंग laptop चाहिए तो जरूरी नहीं कि वेट कम हो, लेकिन अगर आपको नॉर्मल अल्ट्रा बुक चाहिए वर्ड प्रोसेसर डॉक्यूमेंट करने के लिए, कहीं ना कहीं आप ऑन दी गो काम करते हो, तो दोस्तों इस चीज के लिए जरूरी हो जाता है कि वजन जो हो कम हो। तो ये दोनों अलग-अलग लाइन हो जाती है। आप इसको शॉर्ट में कहिए तो मैं आपको ये बताता हूं कि अगर आपको गेमिंग laptop चाहिए या फिर नॉर्मल वर्क laptop आपको चाहिए, ये मीन्स दो सेपरेट laptop लेने के टाइम में अलग-अलग चीजें हो जाती हैं। उसके बाद आता है decide how much you are willing to spend on a laptop. ये मैं कहूंगा कि इंडियंस के लिए बहुत ही ज्यादा मतलब सबसे बड़ा सवाल हो जाता है। इनफैक्ट सबसे पहला सवाल ही यही रहता है कि आप laptop के ऊपर कितना खर्चा करना चाहते हैं। और क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो रहते हैं दोस्तों, स्टूडेंट्स रहते हैं, तो घर वाले ये नहीं बोलते कि किस काम के लिए चाहिए, घर वाले सीधा ये बोलते हैं ये ले पचास हजार रुपए और इसके अंदर जो अच्छा laptop आए तेरे को इसी के अंदर लेना है। तो बच्चा क्या करता है, छानता है, दस तरीके की चीजें छानता है कि भाई पचास हजार में जो है कौन सी कौन सी जो है आप लोगों को laptop देखने को मिलने वाली है। तो यहाँ पे जो है दोस्तों अलग-अलग अपना बजट रहता है। और मैं बता दूं स्टार्टिंग laptop अगर डिसेंट I three वाला भी मैं बोल दूं दोस्तों तो पैंतीस से चालीस हजार तक का चालू हो जाता है। उसके बाद तो मीन्स आप एक एक डेढ़ डेढ़ लाख तक पूरे laptop जाते हैं, खैर वो बात अलग है। Decide on the size, form factor and approximate weight of the laptop. दोस्तों ये एक इंपॉर्टेंट चीज हो जाती है कि आपको जो है laptop का वजन कितना चाहिए और उसका फॉर्म फैक्टर आपको कितना, फॉर्म फैक्टर कैसा चाहिए। आपको एक रेगुलर क्लैमशन वाला laptop चाहिए जो कि अपना नॉर्मल laptop रहता है, या फिर आपको टू इन वन चाहिए, टू इन वन के साथ, या फिर आपको उसके अंदर जो है इंकिंग कैपेबिलिटीज भी चाहिए। That means आप स्क्रीन के ऊपर जो है पेन से उसके साथ जो मिलता है उससे लिख सकें, ये वाला चाहिए। अब बात आती है साइज की, तो मैं आपको बताता हूं फ्रेंड्स, 13 टू 14 इंच वाले laptop आप जो है अगर नॉर्मल वर्क के लिए कंसीडर करना चाहते हैं, जैसे वर्ड प्रोसेसर, डॉक्यूमेंट और मीन्स इंटरनेट ब्राउजिंग। तो ये सारी जो चीजें हैं इसके लिए मैं कहूँगा 13 से 14 इंच वाला laptop जो है आप एकदम बढ़िया रहता है। ज्यादा से ज्यादा जो आपको 13-14 इंच का वेट दोस्तों एवरेजली मिलेगा अराउंड 1.2 टू 1.5 केजी मिलेगा। और अगर आप प्रीमियम मॉडल खरीदना चाहते हैं तो आपको जो है मैं बता दूं कि 1.2 से 1 केजी तक जो है आप लोगों को इनका वजन मिल सकता है। 15 इंच वाले laptop दोस्तों आजकल जो आते हैं अपनी कीमत के हिसाब से, अगर बजट वाला 15 इंच का laptop खरीदेंगे तो उनका वजन अराउंड 1.8 टू 2 केजी आपको देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आप थोड़ा पैसा डालते हैं, थोड़ा प्रीमियम अल्ट्रा बुक खरीदते हैं 15 इंच की, तो कहीं ना कहीं वो भी आपको जो है 1.2 की देखने को मिल सकती है। लेकिन ये सारी चीजें उल्टी हो जाती है जब हम गेमिंग लैपटॉप्स को लेते हैं। गेमिंग लैपटॉप्स भले ही साल दर साल इवॉल्व होते जा रहे हैं, उनका वजन कम होते जा रहा हो, लेकिन बात दोस्तों ये सत्य है कि इंडिया में एवरेज गेमिंग ऑफ laptop का जो वेट है वो अराउंड 2.3 केजी आपको देखने को मिलता है। 17 इंच की अगर बात करें तो फ्रेंड्स आपको वेट 2.8 से 3 केजी तक देखने को मिल जाएगा। तो सोच समझ के जो है laptop अपना चूज कीजिए। अगर आप को ज्यादा वजन वाला laptop लेना है तो तभी आप लीजिए जब आप उसको एक जगह पे रख सकते हो, आप उसको एक जगह रखना चाहते हो। नहीं तो आप अगर ऑन दी गो, अगर आपको मालूम है कि आपका ट्रैवलिंग फ्रीक्वेंट है, तो मैं कहूंगा कि आप जो है 13 से 14 इंच वाला laptop लें। बैटरी कम नहीं होती दोस्तों इसमें, क्योंकि स्क्रीन काफी कम पावर खाती है, क्योंकि फॉर्म फैक्टर छोटा है और इसमें जो एस एस डीज ही यूजुअली आपको देखने को मिलती है। अगर 13 14 इंच के जो है आप अल्ट्रा बुक लेते हैं तो आपको एस एस डी मिलती है, तो बैटरी लाइफ उससे जो है काफी ज्यादा अच्छी चल जाती है। उसके बाद बारी आती है keep in the mind connectivity ports that you need to you you absolutely need. अब देखो दोस्तों ये जो है आ, पहले अगर आप कुछ 3-4 साल पहले की बात करें या 2-3 साल, तब ये सिनारियो ज्यादा सही बैठता था। लेकिन आजकल क्या है, पोर्ट्स जो होते हैं अल्ट्रा बुक अगर आप देखें तो पोर्ट्स काफी ज्यादा कम आपको देखने को मिलते हैं। तो मेरे हिसाब से अगर आपको अपने स्पेसिफिकेशंस, अपनी जरूरत के हिसाब से laptop अगर मिलता है लेकिन उसमें पोर्ट्स कम भी पड़ते हैं तो आप उसको ले लीजिए। आज नहीं तो कल हम सबको डोंगल लाइफ पे शिफ्ट होना ही पड़ेगा दोस्तों। धीरे धीरे कंपनीज जो है पोर्ट्स कम करते जा रही हैं और अपने laptop को और जो है स्लिम करते जा रही हैं। तो इसके लिए जो है आप तैयार रहिए कि आगे चल के आपको डोंगल वाला लाइफ जीना ही है, आज नहीं तो कल। तो बेटर जो है इससे आप अडेप्ट कर ले। टाइप सी पोर्ट दोस्तों एक बहुत जरूरी चीज हो गई है आजकल, क्योंकि चाहे आपके फोन हो, चाहे आपके laptop हो, या फिर कई सारी एसेसरीज भी हो, वो जो है आप लोगों को टाइप सी पोर्ट के साथ में देखने को मिल जाती है। तो टाइप सी पोर्ट तो आप मतलब जरूर बिल्कुल इस चीज को देख के आप लीजिए। और एच डी और जो लैन केबल है ना दोस्तों, आप लोग डिसाइड कीजिए कि आपको लैन केबल चाहिए या नहीं चाहिए लैन केबल पोर्ट, क्योंकि एक एक तो आजकल बहुत सारे जो लोग हैं दोस्तों वाईफाई के ऊपर काम करते हैं, तो मुझे नहीं लगता ज्यादा कि लैन पोर्ट की कई सारे लोगों को जरूरत पड़ती होगी। आपका क्या मानना है दोस्तों इसके बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताइए।